ओम स्वामी जी मेरा नाम पद्मजा है मैं दिल्ली से आई हूँ।
सेकंड राउंड चल रहा है अब तुम्हारा।
मुझे रूमेटाइड अर्थराइटिस lumbar spondylitis degeneration heart का प्रॉब्लम था चेस्ट में कैल्सिकल नोड्यूल था और भी बहुत सारे यानी हाथ में फ्रैक्चर हुआ था लेकिन स्वामी जी स्वामी जी जैसे जैसे बताते थे वैसे वैसे वो डिस्टेंस एजुकेशन जो है वो लेते लेते और जो भी दवाई बताते थे वैसे कर लेती रही और हज़ार हज़ार बार कपाल भाती अनुलोम विलोम करती रही।
अर्धउष्ट्रासन कर रहे
तो उससे मेरा जो रूमेटाइड आर्थराइटिस जो है बिलो 3.5 आ गया है और काफ़ी
बीस होता है नॉर्मल ये तो दो पर लिया ही उसको।
हाँ ले आई और जैसे मेरा हाथ में भी स्टेरॉइड लगा था टंडन फ्रैक्चर हो गया था लेकिन उसके बाद भी जो पीड़ानील गोल्ड और ऑर्थोग्रिट और मुक्ता सुक्ति मोती पिष्टी ये लेते लेते मेरा जो हड्डियों का जो ऐसे मैं महसूस करती हूँ कि 20 साल और एकदम पीछे चली गई हूँ।
चलो उल्टे लेट जाओ। पीछे चली गई।
अभी तो ऐसा लगता है कि उत्थित पद्मासन बद्ध पद्मासन ये सभी मैं कर लेती हूँ।
कठिन कठिन योग करती।
जितने भी कठिन कठिन योग है सब कर लेती हूँ।
और आँख वाला?
और आँख जो है जैसे कि स्वामी जी का चेहरा भी चेहरा दिखता था लेकिन आंखें आईब्रो सब धुंधला धुंधला दिखते थे। फिर यहाँ के तीन दिन अक्षय तर्पण लेने के बाद स्वामी का आंखें आईब्रो सब एकदम अच्छे से दिख रहे हैं। छोटे छोटे अक्षर भी सब पढ़ पा रही हूँ।
मैंने इसको दूर से देखती थी तो बोले अरे मैं स्वामी जी को तो देख पा रही हूँ उनकी आंखें तो नहीं दिख रही है मुझे अच्छे से। अब
बहुत एकदम उससे काफ़ी फ़ायदा हुआ है। बहुत सारे फ़ायदा हुआ है। बस थोड़ा बहुत जो वेरिकोस वेन्स के लिए भी स्वामी जी जो बोलते हैं पैर आगे पीछे करो उससे भी हज़ार हज़ार बार करती हूँ लेकिन थोड़ा बहुत है तो लीच हाँ आज दोपहर को लीच थेरेपी है स्वामी जी।
अभी उसमें ओ, लीच और ले लेना। चलो।